तो आप सब का हमारी यूट्यूब चैनल पर आज हम लोग जा रहे हैं परवत इश्च और महादेव बंदिर दोस्तों ये काईलाना रोड पर फोड़ा सा काईलाना से आगे पड़ता हैं तो आपको चल के दिखाते हैं तो दोस्तों आम लोग पहुंच चुके हैं परवत तेश्वर महादेव मंदिर और इसका नाम परवत तेश्वर महादेव मंदिर इसलिए पड़ा है क्यों कि यह बहुत सारे परवतों के बीच में हैं तो आपको चल के दिखाते हैं उपर की कैसा मंदिर है और कैसे कैसे आसप झाल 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 तो दोस्तों हमने मंदिर के दर्शन कर लिया है महादेव जी के अब हम मंदिर के पीछे की तरफ आ गया है जहां पर पूरे पहाड ही पाहड है तो यहां पर आपको दिखाते हैं पहाड के व्यूज और यहां पर आवा भी बहुत तेज है और आप मेरे बाल उटते हुए आपको दिखाएंगे कि कैसी होती है जोदपुर में तो चलिए आपको दिखाते हैं जोटी पे जाना है आपको दिखा देते हैं तो दोस्तों वो रहा त्रिशूल आपको वीडियो के अंदर देखता नहीं रहा होगा फिर भी बता देता हूं वो वाली जो पाहड़ी है वो है त्रिशूल दोस्तों यह जो सामने आप देख रहे हो यह सिवजी का मंदिर और यहां पर कुंड भी बना हुए और इस कुंड के उपर बहुत सारे बर्ट्स भी आता है जो दूर दूर से लोग आते हो यहां पर फोटो सूट करते है बर्ट्स का तो आपको इसका अलग व्लोग देखने को मिल जाएगा बात में इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना यहां पर एक बहुत अजीब चीज है कि यहां पर पैर रखते पैर श्लिप हो जाते हैं नीचे ऐसी जमीन है आपको बता तो कैसी जमीन है आपके भी हो सकते हैं कोई बी पतर के ओपर पैर बड़ा तो जान देखे चलना पड़ेगा तो कैसा है यहां पर विव यहां का विव बहुत शांदार है मैं तो यहां पहले भी आज चुका हूं कई बार आपका फर्स टाइम है आप मेरा जो एक्सपीरियंस है वह मिरको बहुत ही अच्छा लगा नैक्स लेवल एक्सपीरियंस है और भ कुछ ऐसे भी बने हुए आपको दिखाता हूं कि कैसी है देखे आप देख सकते हैं यहां पर चोटी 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 बहुत सारी बनी हुई और यह थोड़ी सी बड़ी है आप इसके अंदर बैटके मस्त अफ्रश्या करने आप आज एक चीज अची होगी ना आपन क क्या होगी गड़ा वह यह हुई कि आज आपन को मंदिर के अंदर वाला सूट करने को मिल्किया पहली बार कोई भी मंदिर में नहीं तो जित्ते भी व्लॉग डाले उसमें से सब बंदे बिलकुल यह बहुत अच्छी चीज होगी कि आपको व्लॉग पिसंद आया होगा थे वाचिंग चैनल पर नए होतो दिस्क्राइब करना वीडियो को लाइक करना एं शेर करना मिलते हैं अगले व्लॉग में